कांग्रेस पार्टी का टारगेट, राजेंद्र भाई बड़ी बात कह रहे हैं कि एक सौ पच्चीस सीटों का हमने टारगेट रखा है, एक सौ पचास का टारगेट लेकर भारतीय जनता पार्टी चल रही है। एक सौ पच्चीस सीटों का टारगेट भी अपने आप में बड़ा टारगेट है। पिछली बार की परफॉर्मेंस कांग्रेस पार्टी की काफी बेहतर रही थी राजेंद्र भाई, लेकिन आप लोगों ने एक बड़ा आंदोलन खड़ा कर दिया था उस वक्त सत्ता के खिलाफ पाटीदार आंदोलन के तौर पर, जिसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को हुआ, निन्यानवे पर वो सिमट गई। इस बार तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है, फिर कहां से एक सौ पच्चीस आएंगी?
ऐसे बहुत से मुद्दे हैं सर इस गुजरात में और पूरे देश में। बेकारी ले लो, महंगाई महंगाई ले लो, आम आदमी और खेडूत परेशान हैं। जो लोग दो हज़ार बाईस में आय डबल करने की, दुगना करने की बात कर रहे थे, आज खेडूत कर्जे में डूब रहा है। बहुत सी सारी समस्या है और अंडर करंट आदमी चल रहा है। आंदोलन से सीटें मिली थी वो एक अलग बात थी, लेकिन उस टाइम हमारी बहुत सी सीटें ऐसी थी जो हम दो हज़ार और तीन हज़ार के मार्जिन से हारे थे। ऐसे हमारे करीबन तीस सीटें
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
थी।
लेकिन बार बार ये बात कही जा रही है कि इस बार ऐसा लगा कि कांग्रेस पार्टी का जो आला नेतृत्व है वो गुजरात को उतनी गंभीरता से नहीं ले रहा है। गुजरात में चुनावों की सरगर्मियां थीं और राहुल गांधी साउथ इंडिया में भारत जोड़ो यात्रा पर निकले हुए थे, उसका क्या नुकसान नहीं होगा?
कोई नुकसान का सवाल नहीं है। कांग्रेस का हर बंदा राहुल गांधी है, कांग्रेस का हर बंदा सोनिया गांधी है और मल्लिकार्जुन खड़गे हैं।
अच्छा
हम इसी तरह से लड़ रहे हैं। हमें ऐसी कोई इनकी जैसी ज़रूरत नहीं है कि देश का बड़ा प्रधान यहाँ आके इनके लिए वोटों की भीख मांगे। हमें ऐसी ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, आपको जरूरत ही नहीं कि आप वोटों की भीख मांगे। कनु भाई,
नहीं, वोटों की भीख देश का प्रधानमंत्री है या कैंपेन कमेटी का चेयरमैन है, देश के प्रधानमंत्री है कैंपेन कमेटी, वो, वो
हाँ मतलब कनु भाई, कनु भाई ये ये कॉन्फिडेंस है कांग्रेस पार्टी का या ओवर कॉन्फिडेंस है? वो कह रहे हैं आपको तो जरूरत पड़ रही है तमाम बड़े बड़े नेताओं को लाने की, क्योंकि हालत पतली है, हमें तो जरूरत ही नहीं है कि हमारे नेता आए और भीख मांगे यहां पर वोट की।
जरूरत जरूरत पड़ रही, इनके इनके किसी नेता में परफॉर्मेंस करने की टाइम ही नहीं है।
ठीक है, हो गया ना आपसे, हो गया हो गया हो गया। कनु भाई
देखो हर
जी जी बोलिए बोलिए।
देखो हर बार कांग्रेस ओवर कॉन्फिडेंस में रहता है। आप देख लेना आठ तारीख को, और देखो वो आठ तारीख का जो रिजल्ट आएगा तो कांग्रेस एक ही बात बोलेगा कि भारतीय जनता पार्टी ने ई वी एम हैक किया है। आप याद रखो, भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता एक ग्राउंड लेवल पर लड़ रहा है और भारी बहुमत से हमारे कैंडिडेट को जिताने के लिए प्रयत्न कर रहा है। अभी कांग्रेस ग्राउंड लेवल पर कहीं नजर आ नहीं रहा है। आप देखिए हमारे कैंडिडेट को जो गांव-गांव में जो सत्कार मिल रहा है, आदर सत्कार मिल रहा है, उसके लिए हम पूरे दावे के साथ कहते हैं कि हम पचास हजार के ज़्यादा वोटों से इस बार जीतने के लिए उम्मीद रखते हैं और पचास हजार मत से ज़्यादा मतों से हम जीतेंगे।
नहीं नहीं कनु भाई कनु भाई कनु भाई ये दावे तो आप लोगों ने पिछले चुनावों में भी किए थे, लेकिन नॉर्थ गुजरात का अगर हम रिजल्ट देखें दो हज़ार सत्रह का, तो वो तो साफ नजर आया था कांग्रेस पार्टी का दबदबा इस पूरे रीजन में। जहां तक मेरी याददाश्त है बत्तीस में से चौदह सीटें जो हैं वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई थी, सत्रह सीटें कांग्रेस पार्टी ने कब्जा कर ली थी।
देखो, दो हज़ार सत्रह की बात अलग थी।
कैसे?
दो हज़ार सत्रह में पाटीदार आंदोलन था, उस समय जो प्रजा थी वो भ्रमित थी।
हाँ। हाँ। हाँ।
उस टाइम जो कांग्रेस ने जो आंदोलन चलाया था उसके सब लोगों को, सब प्रजा को मालूम हो गया कि कांग्रेस ने जो आंदोलन चलाया था वो गलत था, वो कांग्रेस भी पूरा नहीं कर सकती थी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हमारा मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल ने और आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने जो दस टका अनामत आंदोलन दिया, आंदोलन का वादा किया, दस टका रिजर्व,
ये ये हार्दिक पटेल और अल्पेश ठाकुर जो हैं वो क्योंकि अब आपके खेमे में आ गए, इसलिए आपको लग रहा है कि वो सारी चीजें जो हैं उसकी भरपाई हो जाएगी इस बार। दो हज़ार सत्रह में जो कमी रह गई उसकी भरपाई कर देंगे दो हज़ार बाईस में।
जो जो उस उस टाइम उस टाइम जो हार्दिक भाई को भी जो गलतफहमी थी वो गलतफहमी की दूर हो गई, इसीलिए उसके जो कांग्रेस का जो असली चेहरा था उसके सामने आ गया, हार्दिक भाई के सामने, कि कांग्रेस का असली चेहरा क्या है, और असली चेहरा देख के वो हमारे पास आ गया है।
ठीक है ईश्वर भाई, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हम सुन रहे थे मेहसाणा में, उन्होंने कांग्रेस पार्टी के मॉडल पर वार किया है और उसे बताया है परिवारवाद का, भ्रष्टाचार का, वंशवाद का मॉडल, और कहा है कि ऐसे मॉडल से दूर रहने की जरूरत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस तरह से गुजरात के तमाम इलाकों में ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, जनसभाएं कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं, कितना इस बार असर पड़ता हुआ आप गुजरात की जनता पर देख रहे हैं, वोटर्स पर देख रहे हैं?
असर असर तो पड़ेगा ना, पब्लिक जो है, पब्लिक में जो प्रचार करेंगे तो असर तो पड़ेगा ही।
हाँ।
और नरेंद्र भाई मोदी जो है, ये नरेंद्र मोदी ने विश्व लेवल पर बहुत अच्छा काम किया है और विश्व जो है, विश्व में आज भारत का जो झंडा है और भारत का जो नाम है, ये नाम एकदम ऊंचा कर दिया है। इसीलिए सब लोगों के दिल में जो है ये भाजपा के तरफ थोड़ा बहुत भाव जो है ये तो रहेगा ही, रहता ही है।
हम्म हम्म
और कांग्रेस जो है ये यहाँ गुजरात में तीस वर्ष से आ, काम में नहीं है।
नहीं नहीं, जैसे अभी राजेंद्र भाई जिक्र कर रहे थे ना कि भाई अगर बीजेपी की हालत पतली है इसीलिए तो तमाम बड़े बड़े नेताओं को, केंद्रीय नेतृत्व जो लोग संभाल रहे हैं उन नेताओं को यहां पर गुजरात के सियासी समर में उतरना पड़ रहा है। कांग्रेस पार्टी जो है वो कॉन्फिडेंट नजर आ रही है कि यहीं के नेताओं से काम चल जाएगा, वहां से दिल्ली से नेताओं को लाकर यहां पर प्रचार करने की उन्होंने तो बल्कि बड़े सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया कि वोट की भीख मांगने की जरूरत नहीं है।
हाँ बराबर है, आ, लेकिन दो नहीं नहीं दोनों पक्ष ऐसे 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 में नहीं, ऐसे मैं करना नहीं चाहता हूँ।
बराबर है, बराबर है जी।
हाँ लेकिन नहीं,
ये न्यूट्रल नहीं है, बीजेपी पर्सन
हाँ ठीक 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 ठीक, एक एक मिनट एक मिनट, बात रखने दीजिए, बात रखने दीजिए।
ये बीजेपी ये बीजेपी ये बीजेपी।
बीजेपी के भी नेता हैं, कांग्रेस के भी नेता हैं, बात रखने दीजिए।
ये तो भाई
जी ईश्वर भाई,
दोनों भाई मैं, मैं मेरे पास देखो देखो मेरे मेरे पास कोई मुद्दा नहीं है, मैं कोई।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।